नमस्कार, Chanakya IAS Academy में आपका स्वागत है। आपकी स्क्रीन पर तीन संपादकीय हैं। पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है हिस्टोरिक रिसेशन, इसे लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से। दूसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है ग्लिमर एंड टनल, इसे लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से। और तीसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है no time to tighten those purse string, इसे लिया गया है फाइनेंशियल एक्सप्रेस से। ये तीनों के तीनों संपादकीय चालू वित्त वर्ष 2020-21 की दूसरी तिमाही के आंकड़ों पर आधारित है। तो आज का यह वीडियो इन तीनों संपादकीय का सार है। तो देखते हैं कि तीनों संपादकीय में क्या बात कही गई है। जैसा कि हम जान चुके हैं कि इस संपादकीय का आधार है 2020-21 की दूसरी तिमाही का आंकड़ा। क्या कहता है यह आंकड़ा? यह आंकड़ा यह कहता है कि 2020-21 की दूसरी तिमाही मतलब जुलाई, अगस्त और सितंबर का महीना में वृद्धि की दर में संकुचन कितना है? माइनस सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, जो आरबीआई के अनुमान वह कितना था? माइनस एट पॉइंट सिक्स परसेंट से काफी बेहतर है। वहीं अगर दूसरी तिमाही की तुलना चालू वित्त वर्ष 2020-21 की पहली तिमाही मतलब अप्रैल, मई और जून महीने से करें, जहां पर वृद्धि दर में संकुचन था माइनस twenty three point nine percent मतलब लगभग माइनस चौबीस प्रतिशत, तो उसकी तुलना में दूसरी तिमाही में वृद्धि दर संतोषजनक कही जा सकती है। आखिर इस बेहतर प्रदर्शन का कारण क्या है? तो कारण यहां पर यह है कि जुलाई, अगस्त और सितंबर के महीने में लॉकडाउन से संबंधित जो प्रतिबंध थे उनमें जो ढील दी गई उसके कारण आर्थिक क्रियाकलाप में वृद्धि हुई। इन ढील के कारण मांग में भी वृद्धि देखी गई, जिसमें कि पेंटअप डिमांड। तो क्या होता है पेंटअप डिमांड? तो कम मांग की अवधि के बाद, यह कम मांग की अवधि कब थी? जब फर्स्ट लॉकडाउन लगाया गया था, मतलब मार्च, अप्रैल और मई में। तो इस कम मांग की अवधि के बाद वस्तु सेवा की मांग में जो त्वरित वृद्धि हुई उसे कहा जाता है पेंटअप डिमांड। तो मांग में वृद्धि का कारण है एक पेंटअप डिमांड, और दूसरा त्योहार के मौसम के कारण भी मांग में वृद्धि हुई। उस मांग को पूरा करने के लिए पूर्ति में वृद्धि की गई, जिसका अर्थ है कि उत्पादन में वृद्धि।
अब ये जो आंकड़े आए हैं, इन आंकड़ों का क्या अर्थ है? तो आंकड़ों का अर्थ यह है कि भारतीय अर्थव्यवस्था तकनीकी आर्थिक मंदी का सामना कर रही है। हमें यह पता है कि शून्य से कम अगर विकास की दर हो तो विकास के दर की इस स्थिति को आर्थिक संकुचन की स्थिति कहते हैं। जब अर्थव्यवस्था की गति लंबे दौर के लिए धीमी होती है तो इसे मंदी कहा जाता है, यानी जब एक लंबी और पर्याप्त अवधि के लिए कम होती है तो मंदी कहलाती है। वैसे मंदी की कोई स्वीकार्य परिभाषा नहीं है, लेकिन ज्यादातर अर्थशास्त्री इसी परिभाषा से सहमत हैं, जिसे अमेरिका में National Bureau of Economic Research भी उपयोग करता है। तो यहां पर जो हमने आर्थिक संकुचन की बात की है, तो जब आर्थिक संकुचन एक तिमाही से आगे बढ़कर दूसरी तिमाही में भी दिखता है तो इस स्थिति को कहते हैं तकनीकी मंदी। और भारतीय अर्थव्यवस्था में चालू वित्त वर्ष 2020-21 में लगातार दोनों तिमाहियों में वृद्धि दर वह कितनी है? शून्य से कम। पहली तिमाही में वृद्धि दर लगभग माइनस चौबीस प्रतिशत और दूसरी तिमाही में वृद्धि दर माइनस सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। तो यह स्थिति कहलाई तकनीकी मंदी की। दूसरी तिमाही में जो आंकड़े प्रस्तुत किए गए हैं, अब उन आंकड़ों पर विस्तार पूर्वक चर्चा करते हैं। तो सबसे पहली बात तो यहां पर यह है कि पहली तिमाही की तुलना में दूसरी तिमाही में जो सुधार दिख रहे हैं, उस सुधार का सबसे बड़ा कारण है कृषि क्षेत्र में पहली तिमाही की ही तरह वृद्धि दर का सकारात्मक रहना, जो है 3.4%। कृषि क्षेत्र की भूमिका इतनी महत्वपूर्ण है कि अगर अर्थव्यवस्था में कृषि क्षेत्र के योगदान को हटा दिया जाए तो फिर दूसरी तिमाही में अर्थव्यवस्था में संकुचन की दर हो जाएगी माइनस एट पॉइंट थ्री परसेंट। अगर हम बात करें विद्युत क्षेत्र की, तो विद्युत क्षेत्र में भी कृषि क्षेत्र की तरह वृद्धि दर में सकारात्मकता देखी गई है, जो है 4.4%। इसका कारण है कि लॉकडाउन के नियमों में ढील दिए जाने के कारण औद्योगिक क्रियाकलाप में तेजी आई और औद्योगिक क्रियाकलाप में तेजी आने के कारण विद्युत की मांग में बढ़ोतरी हुई। बात करते हैं सेवा क्षेत्र की। सेवा क्षेत्र के संकुचन में भी कमी आई है। पहली तिमाही में संकुचन था माइनस ट्वेंटी पॉइंट वन परसेंट, जबकि दूसरी तिमाही में यह संकुचन कितना है? माइनस टेन पॉइंट एट परसेंट। व्यापार, होटल, परिवहन, संचार क्षेत्र में सुधार के संकेत दिख रहे हैं। उसका कारण भी वही है, लॉकडाउन के नियमों में ढील दिया जाना।
जबकि वित्तीय क्षेत्र, रियल एस्टेट और प्रोफेशनल सेवा के संकुचन में विस्तार हुआ है। और यह बात अत्यंत ही चिंताजनक है। वह इसलिए क्योंकि इन क्षेत्रों का सकल मूल्य वर्धन या ग्रॉस वैल्यू एडेड में योगदान एक चौथाई है। और अगर वित्तीय क्षेत्र की हम बात करें तो अर्थव्यवस्था में इसकी भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण है। वह क्यों? वह इसलिए क्योंकि वित्तीय मध्यस्थ के रूप में यह बाजार में क्रेडिट आपूर्ति में वृद्धि करती है और वर्तमान में क्रेडिट आपूर्ति में कमी है, क्योंकि बैंक एक निश्चित सीमा तक ही ऋण देना चाह रही है। इस कारण माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस क्षेत्र में क्रेडिट प्रवाह की कमी है। करते हैं बात निर्माण क्षेत्र की। निर्माण क्षेत्र में जहां पहली तिमाही में वृद्धि दर में संकुचन था माइनस फिफ्टी पॉइंट थ्री परसेंट, वहीं दूसरी तिमाही में स्थिति बेहतर हुई है और यह है माइनस एट पॉइंट एट परसेंट। Construction के बाद अब हम बात करते हैं विनिर्माण क्षेत्र या मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की। इसकी स्थिति भी बेहतर हुई है क्योंकि पहली तिमाही में जहां विनिर्माण क्षेत्र में संकुचन था माइनस थर्टी नाइन पॉइंट थ्री परसेंट, वहीं दूसरी तिमाही में यहां पर वृद्धि दर हमें सकारात्मक दिख रही है जो है 0.6%। इसका क्या कारण है? इसका कारण है कॉरपोरेट क्षेत्रों के द्वारा किया गया निवेश। कॉरपोरेट सेक्टर के आंकड़े यह बताते हैं कि उनके राजस्व में भले ही कमी आई है, परंतु उनके ऑपरेटिंग प्रॉफिट में तेजी देखी जा रही है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट का अर्थ यहां पर क्या है? इसका अर्थ है कि दैनिक आर्थिक गतिविधियों से संबंधित वस्तु और सेवा के मूल्य में कमी। ऑपरेटिंग प्रॉफिट प्राप्त किया जाता है कंपनी के ग्रॉस प्रॉफिट में से ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस या खर्चों को हटाकर। लगभग 2400 कंपनियों के अध्ययन से प्राप्त आंकड़ों के अनुसार 2020-21 की दूसरी तिमाही में उन कंपनियों के राजस्व में जहां 8% की कमी आई है, मतलब ये कि पिछले वित्तीय वर्ष 2019-20 के दूसरी तिमाही की तुलना में इस वित्तीय वर्ष के दूसरी तिमाही में राजस्व में 8% की कमी है, जबकि उनके ऑपरेटिंग प्रॉफिट में 50% की वृद्धि है। इसका क्या कारण है? कारण है कर्मचारियों की छंटनी, जो कर्मचारी हैं उनके वेतन में कमी और कच्चे माल के मूल्य में कमी। अब इन सब का असर अनौपचारिक क्षेत्र पर पड़ेगा। अगर हम अनौपचारिक क्षेत्र की बात करें तो भारतीय अर्थव्यवस्था में इसकी भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण है। अनौपचारिक क्षेत्र औपचारिक क्षेत्र की तुलना में ज्यादा रोजगार सृजन करता है, जबकि जीडीपी के आंकड़ों में अनौपचारिक क्षेत्र को या तो शामिल नहीं किया जाता है और अगर शामिल होता भी है तो अत्यंत सूक्ष्म स्तर पर।
अनौपचारिक क्षेत्र को सबसे बड़ा झटका लगा था विमुद्रीकरण के बाद, क्योंकि अनौपचारिक क्षेत्र में आर्थिक गतिविधियां वह नगद आधारित होती हैं और विमुद्रीकरण ने तत्कालीन प्रचलित 500 और 1000 रुपए के नोट को प्रचलन से बाहर किया था। और अनौपचारिक क्षेत्र को कोरोना महामारी के प्रभाव का असर भी झेलना पड़ा है, क्योंकि रिवर्स माइग्रेशन के कारण इनकी उत्पादन प्रक्रिया बाधित हुई। वहीं बाजार में मांग की कमी का भी नुकसान उन्हें उठाना पड़ा। मांग में कमी के कारण उनके उत्पादन प्रक्रिया में भी कमी आई, जिसके कारण उनके लाभ में भी कमी आई है। यही कारण है कि फैक्ट्री अगर उत्पाद की हम बात करें या फैक्ट्री आउटपुट की हम बात करें तो दूसरी तिमाही में इसमें 6.7% की गिरावट है पिछले वित्तीय वर्ष के दूसरी तिमाही की तुलना में। और इसकी पुष्टि करते हैं इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन या औद्योगिक उत्पाद सूचकांक, जिसके कोर सेक्टर, इस कोर सेक्टर में 8 उद्योग शामिल हैं और इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में इसका 40% का भार है। तो आईआईपी के कोर सेक्टर से संबंधित अक्टूबर माह के आंकड़ों के अनुसार इसमें 2.5% का संकुचन देखा गया है, जबकि वित्तीय वर्ष 2019-20 के अक्टूबर माह में इसमें संकुचन माइनस फाइव पॉइंट फाइव परसेंट का था। इसका मतलब है कि संकुचन के स्तर में और वृद्धि हुई है और यह संकुचन लगातार 8वें महीने में देखा जा रहा है। इस संकुचन का कारण है स्टील और रिफाइनरी उत्पाद के उत्पादन में कमी। और अगर यही स्थिति रहती है तो आर्थिक सुधार की जो सतत गति है उस पर एक बड़ा प्रश्न चिन्ह लग सकता है। बात करते हैं सकल स्थायी पूंजी निर्माण की। सकल स्थायी पूंजी निर्माण या ग्रॉस फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन का मतलब है प्लांट, मशीनरी एवं उपकरण की खरीद, सड़क, रेलवे, वाणिज्यिक भवन का निर्माण। सकल स्थायी पूंजी निर्माण में लगातार 5 तिमाही से संकुचन देखा जा रहा है। हालांकि दूसरी तिमाही में संकुचन की स्थिति बेहतर हुई है और यह बेहतर होकर हुई है माइनस सेवन पॉइंट थ्री परसेंट, जिसका कारण बताया जा रहा है निजी क्षेत्र के द्वारा की गई पहल। परंतु सरकार के द्वारा भी खर्च किए जाने की आवश्यकता है। परंतु सरकार चिंतित है किस बात के लिए कि सरकार के कर संग्रह में कमी आ रही है, वहीं सरकार का राजकोषीय घाटा बढ़ता चला जा रहा है और सरकार का ऋण जीडीपी का जो अनुपात है उसमें भी वृद्धि देखी जा रही है। ऋण जीडीपी का आदर्श अनुपात होता है 60%, जबकि सरकार के ऋण जीडीपी का अनुपात वह 60% से कहीं ज्यादा हो चुका है। यही कारण है कि सरकारी व्यय, जिसमें पहली तिमाही में 16.4% की वृद्धि हुई थी, दूसरी तिमाही में उसमें 22.4% की कमी देखी गई।
पहली तिमाही में सरकारी व्यय में वृद्धि का कारण था कैश ट्रांसफर जैसी योजना को सरकार के द्वारा चलाना, जबकि अर्थशास्त्रियों का यह मानना है कि सरकारी व्यय में वृद्धि होनी चाहिए ताकि उपभोग के स्तर में वृद्धि हो, और अगर उपभोग के स्तर में वृद्धि होती है तो फिर कर संग्रह, चाहे वो प्रत्यक्ष हो या अप्रत्यक्ष हो, दोनों प्रकार के कर संग्रह में वृद्धि होगी। अगर निजी उपभोग व्यय की हम बात करें तो इसमें अभी भी संकुचन की दर बनी हुई है। हाँ, यह सही है कि पहली तिमाही में जहां संकुचन की दर थी 26.7% की, वहीं दूसरी तिमाही में यह दर कितनी है, 11.3% की। हालांकि इसमें कमी देखी जा रही है। आशा यह है कि तीसरी तिमाही में, मतलब अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर में संकुचन में और कमी आएगी, क्योंकि त्योहार के मौसम के कारण उपभोक्ताओं के व्यय में बढ़ोतरी होगी, या यूं कहें कि उपभोग मांग में वृद्धि होगी। चालू वित्त वर्ष 2020-21 की अगर पहली छमाही की हम बात करें तो निजी उपभोग व्यय में कमी का सबसे बड़ा कारण यहां पर क्या है? कारण है महामारी के दौरान लॉकडाउन जो लगाया गया था, उस लॉकडाउन की अवधि में निजी उपभोग व्यय में कमी का होना। दूसरा कारण है कई व्यक्तियों का अपने रोजगार को खोना, और तीसरा कारण है व्यक्तियों के आय में या तो अनिश्चितता की स्थिति या आय में कमी का होना। निष्कर्षतः यहां पर यह बात कही जा सकती है कि आर्थिक सुधार की गति को निरंतर बनाए रखने के लिए यह आवश्यक है कि सरकारी व्यय में वृद्धि हो, भले ही राजकोषीय घाटा इससे बढ़े, क्योंकि अर्थशास्त्रियों का यह मानना है कि सरकारी व्यय का ऐसा स्वरूप जो पूंजीगत व्यय के रूप में है, तो उससे लाभ यहां पर यह होगा कि इस प्रकार के व्यय से पूंजी निर्माण की दर में वृद्धि होगी। जब पूंजी निर्माण की दर में वृद्धि होगी तो फिर रोजगार का सृजन होगा, रोजगार के सृजन से लोगों की आय में वृद्धि होगी, लोगों की आय में वृद्धि से फिर मांग में वृद्धि होगी, और मांग में वृद्धि से फिर पूर्ति पक्ष मजबूत होगा, और पूर्ति पक्ष के फिर मजबूत होने से फिर रोजगार सृजन होगा। तो इस प्रकार एक सुचक्र का निर्माण होगा और भविष्य में यह जो राजकोषीय घाटा जो वर्तमान में बढ़ेगा वह कम होता चला जाएगा। आर्थिक सुधार की निरंतरता इस बात पर भी निर्भर करती है कि कोविड 19 महामारी की दूसरी लहर आती है या नहीं आती है। अगर नहीं आती है तो कोई बात नहीं, अगर आती है तो इस महामारी को रोकने के लिए फिर से लॉकडाउन या रात्रि कर्फ्यू के लगने की संभावना हो सकती है। तो इसका परिणाम यह होगा कि फिर आर्थिक गतिविधि धीमी होगी, वृद्धि दर प्रभावित होगी।
पूर्ति पक्ष भी प्रभावित होगा, इससे मुद्रा स्फीति में वृद्धि होगी और फिर रोजगार सृजन में भी कमी आएगी, जिस कारण बेरोजगारी की दर में वृद्धि होगी। और यह जो नई स्थिति होगी यह पहले लॉकडाउन की स्थिति से ज्यादा खराब होगी। अर्थव्यवस्था को इस स्थिति से उबरने में सालों लग जाएंगे और इस आर्थिक परिणाम का प्रभाव समाज पर भी दिखाई देगा, जब बेरोजगारी एवं भुखमरी की स्थिति सामाजिक असंतोष में वृद्धि करेगी। इसलिए आवश्यकता इस बात की है कि समाज सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का उचित रूप से पालन करे। इस प्रकार इस संपादकीय में हमने चालू वित्तीय वर्ष 2020-21 की दूसरी तिमाही से संबंधित आंकड़ों पर चर्चा की। ये रहा आज का प्रश्न कि अर्थव्यवस्था के वर्तमान परिदृश्य का वर्णन करें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.